नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Republic Bharat लुमिनस स्टूडियोज में। मैं हूं आपके साथ सलोनी श्रीवास्तव अजमेरा। मेरी सहयोगी गायत्री शर्मा भी इस बुलेटिन में आपको अहम खबरें बताएंगे, लेकिन शुरुआत इस वक्त की सबसे बड़ी खबर से करें, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज आध्यात्मिक यात्रा के लिए निकलने वाले हैं और कन्याकुमारी इस बार जाने वाले हैं, जहां पर वो ध्यान लगाएंगे। 45 घंटे का उनका वहां पर प्रवास होगा। इस दौरान अलग अलग कार्यक्रम है। आज प्रधानमंत्री शाम चार बजे के बाद कन्याकुमारी जाने वाले हैं, जहां पर ध्यान लगाएंगे और 45 घंटे का प्रवास होगा उनका। जो जिस शिला पर विवेकानंद जी ने ध्यान लगाया था वहीं पर ध्यान लगाएंगे प्रधानमंत्री।
बिल्कुल, तो आपको बता दें दो दिन का उनका कार्यक्रम है। सुरक्षा व्यवस्था कड़ी है, सुरक्षा एजेंसियां चाक चौबंद हो चुकी हैं और इसी कड़ी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उसी जगह पर पहुंचेंगे जहां पर विवेकानंद ने, स्वामी विवेकानंद ने यहां पर ध्यान लगाया था। आपको बता दें जब वो शिकागो सम्मेलन के लिए जा रहे थे उससे पहले उन्होंने साधना की थी और भारत माता के बारे में दिव्य दृष्टि भी उनको प्राप्त हुई थी। विवेकानंद का सपना था विकसित भारत और उन्हीं के संकल्प को नरेंद्र मोदी भी लगातार पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं जहां वो पहुंचेंगे। धार्मिक ग्रंथों में शिव पार्वती से इसका जुड़ाव है। शिवजी के लिए मां पार्वती ने यहीं पर ध्यान लगाया था जहां आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचने वाले हैं।
तो विवेकानंद रॉक मेमोरियल है, वहां पर ध्यान लगाएंगे और इसके अलावा भगवती अम्मान मंदिर में दर्शन पूजन करने का भी कार्यक्रम प्रधानमंत्री का रहने वाला है। शनिवार तक वहीं रहेंगे। और हमारे साथ हमारे दो सहयोगी सुमित काशी से जुड़ रहे हैं और अनामिका पांडे सीधे कन्याकुमारी से जुड़ रही हैं। पहले अनामिका के पास ही चलते हैं। अनामिका, जहां पर हम सूरज का तेज देखेंगे, लहरों की खनक देखेंगे और वहीं शांत सी शिला पर ध्यान लगाएंगे प्रधानमंत्री।
और मेरे बिल्कुल पीछे सलोनी वो शिला भी है जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ध्यान लगाएंगे। यही वो जगह है, कहा जाता है कि ये जो जगह है, जो रॉक मेमोरियल है, ये दो शिलाओं पर बना हुआ है और इसको आप महसूस भी कर सकते हैं। यहाँ पर बीच में एक हल्का सा पार्टीशन है और ये दो शिलाएं हैं। एक यहाँ पर भव्य मूर्ति लगी हुई है, वहीं दूसरी ओर ये वो रॉक मेमोरियल है जहाँ दूर दूर से टूरिस्ट भी आते हैं। हालांकि वो उतना समय नहीं दे पाते हैं, वहां उतनी देर नहीं ध्यान लगा पाते हैं, लेकिन थोड़ी देर के लिए ध्यान लगाकर वो भी ये महसूस करना चाहते हैं कि आखिर किस तरह से देश के विकास के लिए और विकसित भारत के लिए भारत माता को लेकर नया विजन प्राप्त हुआ था स्वामी विवेकानंद को। और आज जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद यहाँ पर पहुंचने वाले हैं, क्योंकि हमेशा हम देखते हैं प्रधानमंत्री अलग अलग सम्मेलनों में, फिर या फिर चाहे वो यूएन का मंच हो या फिर अलग अलग मंचों से प्रधानमंत्री स्वामी विवेकानंद को लेकर बातें कहते रहे हैं कि कैसे वो उनके विचारों से बहुत ज्यादा प्रभावित हैं और उसी की झलक आज यहाँ देखने को भी मिलेगी जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ पर पहुंचेंगे। ये जो आप मूर्ति देख रहे हैं, इसके बिल्कुल बगल में यही वो ध्यान मेमोरियल है, रॉक मेमोरियल है, जहां पर प्रधानमंत्री को घंटों तक ध्यान लगाना है। 2019 में भी हमने देखा था कि जब रुद्र गुफा में प्रधानमंत्री पहुंचे थे तो वहां पर उन्होंने 17 से 18 घंटे का ध्यान लगाया था। और अब ये कहा जा रहा है क्योंकि 45 घंटे के प्रवास पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां पर आ रहे हैं, कन्याकुमारी आ रहे हैं, तो इस रॉक मेमोरियल में लंबे समय तक ध्यान लगाएंगे। लेकिन उसके पहले जहां आपको मैं तस्वीर दिखा रही हूं, यहां पर बिल्कुल मेरे बाएं तरफ आप देखिए, यहां पर यह मंदिर है जहां पर पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पूजा अर्चना करेंगे। यानी साढ़े चार से पांच के बीच जब प्रधानमंत्री यहां पर पहुंचेंगे तो सबसे पहले इस मंदिर में उनको पूजा अर्चना करनी है और उसके बाद सीधे बोट के रास्ते थे, क्योंकि कोई और रास्ता नहीं है, इसलिए पीछे की तरफ जिस रास्ते को पूरी तरह से बंद कर दिया गया है उसी बोट के रास्ते से आप देख भी सकते हैं वहां पर कुछ बोट्स मौजूद भी हैं।
जी
उन्हीं बोट से प्रधानमंत्री अंदर वहां तक जाएंगे और घंटों तक ध्यान लगाएंगे। हम देखते रहे हैं हमेशा से कैसे आध्यात्म से, सनातन से, धर्म से प्रधानमंत्री का जुड़ाव रहा है और वो हमेशा से कहते रहे हैं कि धर्म का अपमान बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। वो विरोधियों को भी इस पर लेकर जवाब देते रहे हैं और आध्यात्म से जुड़कर प्रधानमंत्री।
बिल्कुल, और बिल्कुल अनामिका, साधना की तस्वीर ये पहली नहीं है, इससे पहले भी प्रधानमंत्री मोदी ध्यान लगा चुके हैं और वो तस्वीरें भी पूरे देश ने देखी थी। हम आपके पास लौट रहे हैं, सुमित और मृदुल भी इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं, क्योंकि शिकागो जाने से पहले, शिकागो सम्मेलन के लिए मृदुल और सुमित जब स्वामी विवेकानंद जा रहे थे उससे पहले उन्होंने उसी जगह पर साधना की थी जहां पर, जहां की तस्वीरें अनामिका हमको दिखा रही हैं। लेकिन आप क्योंकि काशी में मौजूद हैं, प्रधानमंत्री मोदी का संसदीय क्षेत्र है, काशी का बेटा ध्यान यात्रा पर निकल रहा है, लेकिन उधर विपक्ष जो है वो सवालों के सवालों की बौछार कर रहा है। काशीवासी क्या कह रहे हैं, क्योंकि सनातन सनातनी देश में आज तक किसी ने ध्यान यात्रा पर कोई सवाल नहीं उठाया, लेकिन विपक्ष ऐसा कर रहा है।